तो मेरे भाई South Africa T twenty cover करेंगे, सुबह सुबह अपना यूजर्स ने जीएल विन किया, मज़ा आया। देखो मेरे भाई इस मैच में हुआ क्या सुनकर आपको अजूब लगेगा। जो वीडियो टीम था उससे लोगों ने विन कर गया। फिर मैंने एक टीम दिया, लाइनअप आने के बाद उस पर लोगों ने विन कर गया। उसके बाद फाइनल टीम जो दिया उसमें भी लोगों ने विन किया, लेकिन बात तो यहाँ तक हुई कि जो एडिट नहीं कर पाया वो हमारा यूजर जीएल विन कर गया। और दूसरा चीज़ है कि बिना लाइनअप वाले, जिनका लाइनअप ड्रीम इलेवन नहीं देता है, आपका भाई कहीं ना कहीं से देता है। और ऐसे मैच में लॉस हो तो हमारे यूजर्स में तबाही का माहौल हो जाता है। क्या सौरभ भाई बिना लाइनअप वाले मैच लॉस कैसे जा सकता है? बीते चार साल में हम लोग जो भी फायदा का सबसे ज़्यादा जो चीज़ें हम लोगों को मिला वो बिना लाइनअप वाले पे हुआ। और दूसरी चीज़ है कि बिना लाइनअप वाले मैच सही ना जाए तो मैं कोमा में चला जाता हूँ। भाई ये Domestic Playing11 फैमिली पूरे भरोसे करते हैं, बस बशर्ते इसमें आप लोगों को थोड़ा सा एक्टिव रहना होगा। बाकी जो एक्टिव नहीं रह पाते कोशिश करो प्रॉफिट के लिए थोड़ा कुछ अलग तो करना होगा। बाकी लोगों की तरह आलस करोगे तो बाकी लोगों की तरह ही तो रिजल्ट मिलेगा ना, एवरेज। तो मेरे भाई अच्छा लगा जो भी टीम से खेला। यहाँ पर जैसे मिनी जीएल में रैंक वन है, जीएल में एक सौ एक है, यानी पूरे Domestic Playing11 फैमिली ही चला। अगर यदि किन्हीं को एक आध लीग में लॉस का सामना करना पड़ा तो याद रखना डोमेस्टिक का ही बंदा होगा जो एडिट नहीं कर पाया, कोई वीडियो टीम से खेला, कोई फाइनल टीम से खेला, हर टीम से प्रॉफिट गया। और जिनका लॉस गया किसी तरह दुर्भाग्य तरीका से जाना बेड लग रहा, अपना यूजर से ही आप टकरा गए होंगे। बस क्लेश की बात रहती है, क्लेश से डरो मत, अपना यूजर्स ले जाता है। मिनी जीएल आया, जीएल आया, मज़ा आया। यहाँ पर देख सकते हो सेम कॉम्बो। इनके अलावा दोस्तों Barbados T ten tata bye bye आज फाइनल था, फिलहाल ये भी ठीक ठाक गया, पूरा सीरीज बढ़िया गया मेरे भाई, जीएल मिनी जीएल आप सोच सकते हो। इनके अलावा बहुत सारे सीरीज था। तो ये ऊपर वाले भगवान की कृपा है जो आप लोग इतना सपोर्ट करते हो और आपका भाई रिजल्ट भी बढ़िया दे पाता है। तो मेरे भाई ये South Africa T twenty invest किस प्रकार करना है, देखो अभी तक मैंने दो मुकाबला साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में कवर किया, एक अल्ट्रा क्लीनशिप, एक अच्छा नहीं गया, जो हकीकत है हकीकत है। अब तीसरा की बारी है, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा। अगर यदि आप इस मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है ना मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हो, ये डिस्क्रिप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको ब्लू कलर में दिख रहा होगा, तो इस मोर वाले पे आपको क्लिक कर देना है ताकि बड़ा नजर आए। मोर वाले पे क्लिक करोगे, ये ब्लू वाले सौरभ सामाजिक लास्ट चौरासी जो है इस पे क्लिक कर देना है। अगर यदि वहाँ क्लिक नहीं कर पाते तो कमेंट जो होता है टॉप कमेंट पे यहाँ पर होगा टेलीग्राम चैनल के लिए, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे ये हमारा Telegram channel Domestic Playing11 पे आ जाओगे, यहाँ पर जुड़ जाओगे, बिल्कुल आप फ्री का फायदा उठा सकते हो।
का देखा जाए तो मिनी जीएल।
सबसे पहले हम लोग देखेंगे मेरे भाई डीएसजी की टीम जो लास्ट मुकाबला भाई ब्रिटिश के तैतालीस, डी कोक तिहत्तर, जे जे स्मट्स की बात किया पचहत्तर, करियर रिकॉर्ड इनका ज़बरदस्त है, आपको याद होगा जो हम लोग डोमेस्टिक खेलते हैं। इनके अलावा निकोलस पूरन इकतीस पे साठ जड़ दिया, छः गेंद पे तेरह रन क्लासेन। क्लासेन का कहना था कि और क्या गेंद बचा है या फिर खत्म हो गया, यानी कि और रन बनाने का इच्छा था। तो डीएसजी की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, इनका टॉप ऑर्डर तो देखो भाई कमाल का, जो भी टिकेगा वो चक्के चौके जड़ेगा। बाकी गेंदबाजी पता था इतना बड़ा स्कोर जा रहा है, सामने वाली टीम नौ से दस विकेटें गवाएगी। आर टोपली ने एक विकेट ले गया, लेकिन मेडन डाल गया इतने बड़े स्कोर पे तो इंपॉर्टेंट रहेगा। आर गिलिसन की बात किया दो विकेटें, ये जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट होता है, हंड्रेड मैच होता है, वहाँ पर इनका प्रदर्शन तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता है। वान मल्डर पार्ट टाइम इनसे गेंदबाजी कराया जा रहा है तो थोड़ा सा देखना होगा। कीमोपोल पहले गेंदबाजी में डेथ में भी डाल सकता है, हालांकि ये बल्लेबाजी तगड़ा कर लेता है, लेकिन इनके पास टॉप ऑर्डर मजबूत होने की वजह से इनका बल्लेबाजी आना मुश्किल है। केशव महाराज इंपॉर्टेंट रहेगा, जब बड़ा स्कोर इनकी टीम खड़ा करेगा तो केशव महाराज स्पिनर है, बड़ा शॉट इनको लगाने के चक्कर में विकेटें देगा, हालांकि ये महंगा साबित हो सकता है। ड्वेन प्रीटोरियस तब आपको वर्क करके देगा जब इसकी टीम पहले गेंदबाजी करेगा, डेथ में डालेगा, स्लोअर का इस्तेमाल करेगा। आपको याद होगा ये जब आईपीएल खेलता है वहाँ पर किस प्रकार से कारगर साबित होता है, साथ में बल्लेबाजी मिल जाए बल्लेबाजी भी करेगा। जे जे स्मट्स यहाँ पर दो विकेटें लगे टॉप ऑर्डर पे, कैप्टन वीसी का तगड़ा चॉइस होगा। इनके अलावा अगला मुकाबला डीएसजी ने खेला, सामने का टीम बहुत बड़ा स्कोर खड़ा कर देती है। डीएसजी की टीम में कीमोपोल दो विकेटें ले जाते हैं पहले गेंदबाजी, याद रखना पहले गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट रहेगा, प्रीटोरियस भी पहले गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट रहेगा। आर गिलेसन की बात की एक विकेट लगे, आर टोपली यानी सबको लगभग पिटाई पड़ी। सामने की टीम अच्छा स्ट्रॉन्ग होने के बावजूद भी क्लासन ने पचासी जरूर जड़ा, लेकिन टीम यहाँ पर डकवर्थ लुइस सिस्टम के आधार पर हार गई। हालांकि पूरा मैच होता तो हमें लगता है विन भी कर सकता था, क्योंकि प्रीटोरियस भी अच्छा बल्लेबाजी कर लेते, सुब्रमण्यम भी कर लेते, इनके अलावा केशव महाराज भी, तो एक दिलचस्प मुकाबला होता। खैर कोई नहीं, मैच मैच जो निकल गया रिजल्ट। इनके अलावा ब्रिड्स ने उनचालीस का योगदान दिया, यहाँ से देख सकते हो वान मल्डर पाँच रन, ओपन इनको करने का मौका मिला वन डाउन। इनके अलावा कीमोपोल यहाँ पर दो विकेटें ले गए, तो इस प्रकार से इनकी गेंदबाजी रही। बाकी मेरे भाई जेएसके की टीम देखा जाए थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही, खास प्रदर्शन नहीं कर रहे। इन बर्गर जरूर दो विकेटें लगे, विलियम्स की बात करें एक विकेट लगे, आर सेफर्ट भी एक विकेट, इमरान ताहिर एक विकेट, यानी कि इनकी गेंदबाजी देखी जाए खास नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा मोइन अली, एन बर्गर और विलियम्स। पहले गेंदबाजी में आर सेफर्ट भी इंपॉर्टेंट रहेगा और साथ में बल्लेबाजी कर लेता है, तो ये चार इंपॉर्टेंट रहना चाहिए क्योंकि बल्लेबाजी कर लेता है तो इंपॉर्टेंट तो रहेगा। आर सेफर्ट उन्नीस पे चौंतीस जड़ दिया, एल्डू फोली इनका करियर रिकॉर्ड अच्छा है, लास्ट सीजन में ठीक ठाक खेल रहे थे, फाउडू पुलिस के साथ कई बार ये वन डाउन या ओपन भी आते थे। रिजा हेंड्रिक्स दुर्भाग्य तरीका से रन आउट हुआ इस मुकाबले में आप कैप्टन वीसी भी दे सकते हैं, उनका करियर रिकॉर्ड बहुत बढ़िया, साउथ अफ्रीका का धमाकेदार प्लेयर है।
बाकी मेरे भाई जेएसके का दूसरा मैच ओवेंडेड हो गया, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अब बचा है वो कॉम्बिनेशन। चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कोई जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। मेरे भाई डीएसजी की टीम थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो यहाँ से मैं क्विंटन डिकॉक, निकोलस पूरन, देखो हेनरी क्लासेन अगर यदि इसकी टीम पहले बल्लेबाजी करता है तो पिक करूंगा, वरना ड्रॉप करूंगा, तो अभी फिलहाल इनको ड्रॉप करके चलता हूँ। बाकी एम्ब्रिड्स के यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा, जे जे स्मट्स यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा, ड्वेन प्रिटोरियस के ऊपर बाद में बात करेंगे, यहाँ से कीमोपोल इंपॉर्टेंट रहेगा, डेथ में भी डालने की क्षमता रखता है। Are Topley, Keshav Maharaj, are Klaasen, ये आठ प्लेयर मैं पिक कर लिया। अब यहाँ से देखो एक अगर यदि पहले बल्लेबाजी करेगा तो यहाँ से मैं किनको पिक करूँगा, हेनरी क्लासेन को, तो एक एक्स्ट्रा गेंदबाज कम कर दूंगा। अब सामने वाली टीम, सामने वाली टीम भी बढ़िया है मेरे भाई, तो यहाँ से मोइन अली का नाम आता है जो कि बढ़िया है, आर सेफर्ड यहाँ से नाम आता है। अब बल्लेबाजी सेक्शन, बल्लेबाजी सेक्शन फाड़ू प्ले से रिजा हेंड्रिक्स, एल्डू फोली यहाँ से इंपॉर्टेंट है। बाकी गेंदबाजी में देखा जाए एन बर्गर, एल विलियम्स, इन सब के ऊपर बाद में बात करें, लेकिन यहाँ से मैंने रिजा हेंड्रिक्स को पिक किया हूँ। अब इस टीम पे छेड़खानी क्या कर सकते हैं, देखो अगर यदि पहले बल्लेबाजी किया क्विंटन डिकॉक की टीम तो यहाँ से कीमो पोल और यहाँ से देखा जाए आर ग्लेसन, इन दोनों में से हाँ दोनों को ड्रॉप करूंगा और एक वहाँ पर हेनरी क्लासेन को पिक करूंगा और एक यहाँ पर एन बर्गर या फिर एल विलियम्स के ऊपर जाऊंगा, क्योंकि पहले गेंदबाजी करेगा दोनों में से किसी एक डेथ गेंदबाज को तो लेना होगा और सामने एक टीम पहले बल्लेबाजी कर रहा है तो भैया क्लासेन का बल्लेबाजी आएगा, तगड़ा हार्ड हिटिंग करता है। अब यहाँ से देखो कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस कौन होना चाहिए, तो देखो इस मुकाबले में मैंने कैप्टन से यहाँ पर मोइन अली के ऊपर मैं जाने वाला हूँ और यहाँ से जे जे स्मट्स भी बुरा ऑप्शन नहीं है, तो जे जे स्मट्स के ऊपर ही जाता हूँ, सेफ ऑप्शन भी रहेगा और चलेगा। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए ये टीम मैं बनाऊँ, यहाँ से आप कैप्टन बीसी अन्य के ऊपर भी जा सकते हो, जैसे कि Quinton de Kock, Nicholas Pooran, Reeza Hendricks, R Shepherd, ये सब सारे ऑप्शन बढ़िया है। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो कि हम लोगों का यह मुकाबला अल्ट्रा क्लीन स्वीप जाए, मिलकर पैसा कमाए, छापे और ठंड से बच के रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खेलते रहो Domestic Playing11 के साथ हमेशा।